बिस्म Allahyarham alirrahym ना कर बंतर इंक्रिमेंट और डिकरिमेंट और पॉंटरज इंद तीसरा पाट है हमारा तो तब तो तो थे स्टार्ड है और अंदिसरा नारमल बशीकों जब हम कोई इंक्रेंट इंक्रिमेंट करते हैं तो वो उसकी वैयल्यो में मतलब कि increment या decrement करता है suppose int i is equal to 10 लगाता हूँ और फिर यहां पर मैं इसको i++ करता हूँ तो होगा क्या कि इसको में दूब में चलाऊँगा तो 11, 12, 30 फोड़ा हूँ उसकी value में increment करता है रेकर pointer भी case में ऐसा नहीं होता है पॉइंटर में क्या होता है कि increment या decrement जो होता है वो memory address के उपर होता है तो जैस टाइप का हम pointer बनाएंगे उसी के pointer view से उतने byte का increment होगा तो increment या decrement को हम use क्यों करते है क्योंकि इसका यूब मुश्ती एरेस में होता है क्योंकि जब हम एरेस की जो memory location होती है वो consecutive होती है suppose मैं कोई एक array बनाता हूँ int add और उसे मैं initialize कर देता हूँ suppose उसमें मैं कोई values रख देता हूँ तो यह memory में यह concept location पर तो इनका memory एड्रेस बोल में कर देता हूँ के fd 1 4 इस तरह और fd 1 8 आएगा बन 12 आएगा है बन जे वी इस तरह तो बतलब कि चार का पिर दो प्रक्ट्री पॉन पर दर्टल में करते काहई स्फिए रर्य वहां करो आपके तो पुंडल के फार इनिकर्णन एकर करेंगे क्या है रगल के फ्रेजिध है यको कि सी के आपके पॉंट्पोंचाहिं इनद पर भी है बीज इंधे पर और कहुंते अगर लका हॉन तो उसके उपर एंक्रीमें य skeptics अगर मैन अगर ईंदर गुक्रीमेंगा तो उन उन बाइट का इंद़ करेगा independent अगर बनाओ लेता है। अगर मैं हम मैं फ़ोण टाइप का सबB लुएठ एब करें है मेरा को बताया है कि पॉइंटर्स के उपर इंक्रिमन या टिक्रिमन हम तब लगाते हैं जब हमें बतला कि एरे इसके साथ काम परना हो चलिए मैं एक इंट्रीजर टाइप की एक एरे बनाता हूं और यहां पर एरे का साइज नहीं दिया रहा है क्योंकि एड़ टाइम डेग्रेशन मैं इसे स्टैक्रिक ही रख रहा हूं अगर साइज यहां पर दे भी दें तो भी पर्क नहीं पड़े रहे हैं यह एक एरे बनाई है जिसमें मैंने पांच एलिमेंट्स टोर किया है और यहां पर मैं इक वेरीपल बनायना चाहता है प्य गांतिर और इस पी-डिया-बिये में वैलियो देनाата हूं आ आर की सटो यह पर पीटी ऑर ऊकimento का मतलब है के इस अरे कंता और का नुक्ट फश्ट एलिमेंट सबख़र मैंने पीटी यर को एलोगेट कर दिये हैं क्योंकि अगर यहां पर वेरियबल होता तो मुझे यहां पर एंड साइन लगाना पुरता है लेकर एरे में ऐसा से नहीं होता तो यहां पर आपको जस्ट ए आर आर लिखना पड़ेगा या पिर आप इसको इस तरह भी कर सकते हैं अगर उसका फस्ट एलिमेंट गेना चाहें तो वो हैंड साइन के साथ इस तरह आएगा इसमें और उसमें जिस्ट यहीं फार्क है कि अगर आप मतलब के इसको बेस एड्रेस पॉइंटर को बेस एड्रेस देना चाहते हैं एरे का तो जस्ट एरे का नाम लिख दे हैं मैं थोड़ा सा मजीद इसको आसान बनाने कोशिय करता हूं मैंने एक एरे लिए जिसमें मैंने पांच एलिमेंट दिने और एक पॉइंटर वेरीबल बनाया है इंटीजर डेर टाइप का इस हमारे पास एरे भी इंटीजर टाइप की और पिर इस पॉइंटर वेरीबल को मैंने एरे का जो फस्ट एलिमेंट है उसका एड्रे तो बेस अड्रेस को द्यने के क्या तरह का था होता है? मैं और ऐब जिर आइरे के पहले प्रैने का नाम की है करिंगे बस्कों आदिस होना है एरे का उसका एड्रेस आप लिखते हैं इस सेम चीज़ है तो चलिए अब मैं क्या करता हूँ कि जी मेरे पास एरे की जितने भी एलेमेंट हैं इनको मैं प्रेंट कराना चाहता हूँ तो सी आउट एलेमेंट्स आफ एरे आर चाहिए फार लोग के दर ये इसको हाल करने की पूर्शिक जिनते हैं आई इस एकल दो जीरो आई एज लेस दैन एकल दो फॉर्ट का मैं यह मैंने पूर क्यों किया यह आप पर मुझे बताएंगे और यहां पर सी आउट यह उपर वाई स्टेड में लिखने थे हैंगे इसी गुले देगे जिस्ट मैंने सी इन तो नहीं करना जिस प्रिंट ही कराना तो यह आगया और यहां पर एरे और उसका यहां यहां पर मैं जो काम करना चाहा हूं वो यह है कि पी टी आर में इंक्रिमेंट करता है अधिक और चलिए इसको दरा देखते हैं यह वर करेगा के नहीं करेगा इस प्रिंट करा रहा है ठीक है मैं यहां पर क्या करता हूं कि पी टी आर में देख एड्रेस आएगा और मतलब कि टैन का जो एड्रेस होगा मैमरी में हो आएगा फिर उस इंक्रिमेंट होगा कितना इंक्रिमेंट नों का फॉर बाइट का जो के इंटीजर है तो उसके बाद मतलब के फॉर का इंक्रिमेंट आएगा इसमें इसी तरह से यह लूप चलता रहेंगा जब यहां पर आप देख सकते हैं कि क्या रहा है कुछ अरी जो गरीब जीदारी मेरे सामने पाइटान की मैंने की रख साही नहीं किया कुछ वड़ा सपेह दे रहे हैं अब देखिए यहां पर आप देख सकते हैं कि जो एलिमेंट मेरे पास लोकेशन 10 के ओपर स्टोर है उसका जो एड्रेस है वह आखर में 50 आ रहे हैं क्योंकि मैंने पाइंटर के ओपर इंक्रिमेंट लगा यह था करते हैं तो देखें फोर के इंक्रिमेंट हो उसके बाद फिर फोर के इंक्रिमेंट होगा अब यहां पर इसलिए सी आ गया थीक है तो इसी तरह से यह जो कि इंक्रिमेंट होता है वह एड्रेस को पर होता है और वह इंक्रिमेंट यहां पर क्योंकि हम देख सकते हैं कि इंटीजर की जो है वो 4 byte memory में लेता है जलिए मैं यहां पर आपको दिखा भी देता हूँ बनके यहां पर लेग लेते हैं see out size of teacher data type is कितना होता है, कौन दा पंक्चान होता है यह का, size of का एक पंक्चान होता है और यहां पर मैं int लिखता हूँ, और यहां पर candle लिखता हूँ तो integer कित्रे बाइट लेता है अभी हम पूछता है, वी इस्टूडियो से तो वी इस्टूडियो में बताएगा कि यह 4 byte लेता है, देख सकते ही यहां पर फोर लिखता हूँ, इसलिए चार के इनक्रिमेंट आ रहे हैं यहां पर टेक लेक्ट हैं और इनकी लोकेशन आड्रेस और आगे हैं लेकिन वह उतना बाइट उसके उपर इंक्रिमेंट करेगा जो आपने डेटा टाइप वहां पर स्पिसिफाई की होगी यंकेस कि आपने इंटिजर की है तो फोर बाइट और इसी तरह में अगर फलोट की दिखना चाहिए तो फलोट कर फोर बाइट है स्वारी मैं पहला वो फोलत बिखाया इसके फोर बाइट होता है कैयर का होता है तो यहां पर रफदाई सकती है तो उमीदिए आपको इंक्रिमेंट यह समझ आ गया होगा इसी दिन इतना ही थैक्स और वाच्ट